गुड इवनिंग चैंपियंस अभी सिर्फ एक क्वेश्चन पर डिस्कस करेंगे और जानने का, जानने के प्रयास करेंगे कि <clears throat> रॉबर्ट ओवन ने कैसे सोशलिज्म को आगे बढ़ाया, उनका क्या कंट्रीब्यूशन था। What was the contribution of Robert Owen Robert Owen का क्या कंट्रीब्यूशन था सोशलिज्म को आगे बढ़ाने में? तो समझते हैं। He was known as the father of British socialism क्योंकि वो ब्रिटिशर्स थे, इसलिए और उन्होंने सोशलिज्म को प्रमोट ब्रिटेन में किया, इसलिए उनको फादर ऑफ ब्रिटिश सोशलिज्म कहते हैं। वो बिलीव करते थे कि कोऑपरेशन और गुड्स के कलेक्टिव ओनरशिप के थ्रू ही हम सक्सेस पा सकते हैं सोसाइटी में। He believed in collective goods and cooperation और इसी को ध्यान में रखते हुए उनका ये विज़न था कि कोऑपरेटिव को डेवलप किया जाए, जो सेल्फ डिपेंडेंट था। कोऑपरेटिव किसी और पर डिपेंडेंट डिपेंडेंट नहीं था, कुछ लोगों के द्वारा बनाया गया यह ग्रुप था, जिसमें कोई ओनर नहीं था, जिसमें कोई वर्कर नहीं था। कोऑपरेटिव का सीधा फार्मूला था, एक सीधा थ्योरी था। साथ में आना, जो भी प्रॉफिट होगा, उसको भी इक्वली बांट लेना। और इसी को ध्यान में रखते हुए उन्होंने थर्टी थाउजेंड एकर्स ऑफ लैंड को परचेज़ किया था इंडियाना नामक शहर में जो अमेरिका में था। और इसीलिए, और इसको उसने नाम भी दिया था न्यू हारमोनी लेकिन अल्टीमेटली ये बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया। तो ये पूरा कंट्रीब्यूशन था रॉबर्ट ओवन का।